नमस्कार दोस्तों, मैं Ankit Verma एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने channel Ankit Verma all HP notification में। तो दोस्तों, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हैं कि आज की इस वीडियो में मैं आपको आज 26 मई 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज की जो है शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो पर एंड तक बने रहिए। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया है वो साथ में बेल आइकन को दबा लें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की जो है हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को जो शुरू करते हैं। शुरू करते हैं आज शाम की टॉप टेन ताज़ा खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देख सकते हैं आपके सामने जो आज शाम की पहली न्यूज़ है कि विधानसभा चुनाव की आहट के साथ ही कांग्रेस में गरमाई राजनीति। तो कोविड काल में विधानसभा चुनाव की जो है आहट के साथ ही होर्डिंग विवाद से शुरू हुई हिमाचल प्रदेश में कांग्रेस की राजनीति गर्मा गई है। पिछले चुनावों में सीएम पद के दावेदार रह चुके पूर्व मंत्री जीएस बाली अधिक सक्रिय हो गए हैं। बाली के दिल्ली जाने से यह हलचल और बढ़ गई है। सूत्रों की माने तो वह हाईकमान के बड़े नेताओं के संपर्क में है। मौजूदा घटनाक्रम को कांग्रेस में आगामी चुनाव के मद्देनजर नेतृत्व की जंग से जोड़ा जा रहा है। अगली न्यूज़ आपकी कि शराब की दुकानों से खरीद सकेंगे चार से ज़्यादा बोतलें, सरकार ने हटाई सीलिंग। जयराम मंत्रिमंडल की ओर से मंजूर की गई वित्त वर्ष 2021 से 22 की आबकारी नीति के लागू होने पर सूबे के शराब ठेकेदार एक व्यक्ति को चार से अधिक शराब की बोतल जो है बेच सकेंगे। हालांकि शराब का एक से दूसरे स्थान पर परिवहन करने वालों के चार से अधिक बोतल ले जाने के लिए किसी साथी की जरूरत पड़ेगी, अन्यथा उसके खिलाफ कार्रवाई की जा सकती है। शराब ठेकेदारों के सुझाव को ध्यान में रखते हुए नई शराब नीति में यह नया प्रावधान किया गया है। पहले शराब की चार से अधिक बोतल लेकर एक से दूसरे स्थान पर जाने वालों के साथ साथ पुलिस शराब ठेकेदार पर भी कार्रवाई करती थी। चूंकि दुकान में आने वाला व्यक्ति साथ में कितने लोग लेकर आया है या दुकानदार के लिए पता करना संभव नहीं है। साथ ही इस नियम की वजह से शराब की बिक्री व राजस्व में फर्क पड़ रहा था। इस वजह से जो है अब खरीदार को ही यह सुनिश्चित करने की व्यवस्था की गई है कि वह चार से अधिक बोतल लेकर जाने के लिए साथ में एक व्यक्ति रखे। अगली न्यूज़ आपकी कि क्षेत्रीय अस्पताल रिकांगपिओ में धूल फांक रहे सात वेंटिलेटर। तो जनजातीय जिला किन्नौर में सरकार और स्वास्थ्य विभाग की लापरवाही जिले के हजारों लोगों पर भारी पड़ रही है। जिला अस्पताल रिकांगपिओ में सरकार ने जो है वेंटिलेटर तो मुहैया करवाए, लेकिन एनेस्थीसिया विशेषज्ञ न होने से सात वेंटिलेटर धूप धूल जो है फांक रहे हैं। हालत यह है कि आपत आपात की स्थिति में जो है मरीजों को रिकांगपिओ से शिमला रेफर किया जा रहा है।
अगली न्यूज़ आपकी कि होम आइसोलेट कोरोना मरीजों को घर पर मिलेगा सस्ता राशन। तो हिमाचल प्रदेश में होम आइसोलेट कोरोना मरीजों को जो है घर पर ही सरकारी डिपुओं का सस्ता राशन मिलेगा। पंचायत प्रधान और संबंधित वार्ड का जो है पंच सस्ता राशन घर पहुँचाने की व्यवस्था करेंगे। जिन घरों में कोरोना मरीज आइसोलेट हैं, उनके परिवार के सदस्यों को भी डिपो में नहीं आने की हिदायत है। संक्रमण न फैले इसके चलते यह फैसला लिया गया है। कोरोना मरीज ठीक होने के बाद भी करीब पंद्रह दिन तक राशन लेने डिपो में नहीं आएँगे। प्रदेश में कोरोना के सक्रिय मामले मामलों की संख्या अभी बीस हज़ार से अधिक है। इनमें से दो हज़ार के करीब मरीज जो है अस्पतालों में भर्ती हैं, जबकि अन्य घरों में आइसोलेट हैं। जिला कांगड़ा, मंडी, ऊना, शिमला में कोरोना के ज़्यादा मामले हैं। इन जिलों में कई परिवारों के सभी लोग होम आइसोलेट हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर हिमाचल में 245 कैदी पैरोल पर छूटे। तो हिमाचल प्रदेश जेल विभाग ने सूबे की विभिन्न जिलों में जो है बंद 335 कैदियों को सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर पैरोल दे दी है। इसमें 245 ऐसे कैदी शामिल हैं जो कोर्ट की ओर से जारी दिशा निर्देशों को को जो है पूरा करते हैं, करते थे। इन सभी को पैरोल दी गई है। 335 कैदियों में नब्बे कैदी शामिल हैं जो पहले ही पैरोल पर थे और अब उनकी छुट्टी नब्बे दिन और बढ़ा दी गई है। अगली न्यूज़ आपकी कि लड़ेंगे कोरोना से कोरोना से जंग जीतकर फिर लोगों की सेवा में जुटा डॉक्टर दंपति। तो कोरोना महामारी से दो दो हाथ करने में स्वास्थ्य विभाग को के जो है कोरोना योद्धा जी जान से मैदान में डटे हुए हैं। रोगियों का उपचार करते हुए वह खुद भी संक्रमित हो रहे हैं, लेकिन वह ठीक होकर फिर से लोगों की सेवा में लगे हैं। ऐसा ही एक उदाहरण पांवटा अस्पताल में कार्यरत डॉक्टर राजीव चौहान व उनकी धर्मपत्नी डॉक्टर मनीषा चौहान का है। अगली न्यूज़ आपकी कि सेब के बगीचों में समय से पहले पतझड़ का खतरा, बागवानों की बढ़ी चिंता। तो सेब के बगीचों में अल्टरेनिया माली और मार्सोनिना कोरोनिया रोग ने दस्तक जो है दे दी है। इससे समय से पूर्व पतझड़ का खतरा बढ़ गया है। विशेषज्ञों ने इससे बचाव के लिए जो है आवश्यक दवाइयों के छिड़काव की सलाह दी है। बागवानों के मुताबिक छाया और अधिक नमी वाले बगीचों में अल्टरेनी अल्टरने अल्टरनेरिया के अधिक लक्षण दिखाई दे रहे हैं। शुरुआत में रोग सेब की पत्तियों पर दिखाई दे रहा है। पत्तियों की ऊपरी सतह पर गोलाकार गहरे हरे रंग के धब्बे जो है नजर आते हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि संकट में मदद का कारवां जारी, कोरोना से निपटने की को जो है केमिस्ट संघ ने बढ़ाया कदम। तो बिलासपुर से न्यूज़ है कि बिलासपुर में कोरोना से निपटने के लिए जिला केमिस्ट एसोसिएशन ने भी कदम बढ़ाया है। केमिस्ट एसोसिएशन ने करीब साढ़े पाँच लाख की जो है रुपए की कोविड संबंधित दवाइयाँ उपायुक्त के माध्यम से मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर प्रकाश दरोज को सौंपी हैं। जिला केमिस्ट एसोसिएशन के प्रधान हेमंत शर्मा की अगुवाई में यह सामग्री सीएमओ कार्यालय में पहुंचाई गई।
अगली न्यूज़ आपकी कि कुल्लू में सीटू कार्यकर्ताओं ने दिखाए काले झंडे, मजदूर विरोधी कानून को निरस्त करने पर अड़े। तो किसान आंदोलन के छः महीने अब पूरे हो गए हैं, वहीं अपनी मांगों को मनवाने के लिए किसान अभी भी धरने पर बैठे हुए हैं। किसानों की मांगों को ना मानने के विरोध में कुल्लू में सीटू कार्यकर्ताओं ने काले झंडे दिखाकर अपना रोष प्रकट किया। कुल्लू के मुख्यालय सरवरी स्थित सीटू कार्यालय में सीटू कार्यकर्ताओं द्वारा सामाजिक दूरी के नियमों का पालन करते हुए काले झंडे दिखाए गए व मजदूर विरोधी कानून को निरस्त करने की मांग भी की गई। अगली न्यूज़ आपकी कि मंडी में केंद्र के खिलाफ हल्ला बोल किसानों मजदूरों के लिए बनाए नए कानून का विरोध। तो मंडी से न्यूज़ है कि दिल्ली में पिछले छः महीनों से संघर्ष कार्यरत किसानों के समर्थन में समर्थन में व मजदूर संगठनों की मांगों को लेकर सीटू के बैनर तले विभिन्न मजदूर संगठनों ने आज काला दिवस मनाया। अगली न्यूज़ आपकी कि कोलतार गाड़ी की चपेट में आने से युवती की मौत, भाई को बचाने के चक्कर में हुआ हादसा। तो नगरोटा सूरिया में पिछली मंगलवार शाम को एक राजस्थान की 18 वर्षीय लड़की जो है अपने छोटे भाई को कोलतार की गाड़ी की चपेट से बचाने के चक्कर में खुद ही गाड़ी की चपेट में आ गई, जिससे उसकी मौत हो गई। इससे पहले उसे घायल अवस्था में तुरंत नगरोटा सूरिया अस्पताल लाया गया, लेकिन अस्पताल में पहुँचने से पहले लड़की की मृत्यु हो चुकी थी। नगरोटा सूरिया से करीब 10 किलोमीटर दूर सकरी लम चतरा सड़क पर, जहाँ पर आजकल तारकोल बिछाने का कार्य चला हुआ है, ये राजस्थान के लोग कोलतार बिछाने का कार्य कर रहे थे। अगली न्यूज़ आपकी कि हाई कोर्ट में जनहित याचिका पर सुनवाई, कोरोना से निपटने के लिए सरकार को मिले ये आदेश। तो शिमला से न्यूज़ है कि प्रदेश हाई कोर्ट में कोरोना संक्रमण के चलते चिकित्सा सुविधाओं को बढ़ाए जाने की जो है मांग को लेकर जन जनहित याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार की ओर से न्यायालय को बताया गया कि उन्होंने सभी राज्य सरकारों को आदेश जारी कर सभी प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्रों को तीस बिस्तरों वाले ऑक्सीजन सुविधा युक्त आईसीयू हॉस्पिटल में जो है तब्दील करवाने के लिए क्या दिया है। अगली न्यूज़ आपकी कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन हमीरपुर में कल तेरह सत्रों में लगेंगे अठारह से चौतालीस वर्ष के पात्र लोगों को टीके। तो हमीरपुर जिले में कोविड नाइन्टीन टीकाकरण के लिए के अंतर्गत जो है अठारह से चौतालीस वर्ष आयु वर्ग के पात्र लोगों को सताईस मई को टीके लगाए जाएँगे। जिला मुख्यालय सहित सभी स्वास्थ्य खंडों में इसके लिए तेरह सत्र आयोजित किए जा रहे हैं, जिसकी तैयारियाँ पूर्ण कर ली गई हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि संकट के बीच ऑक्सीजन बैंक निभाएगी महत्वपूर्ण भूमिका अंकुश। तो बीमारीग्रस्त लोगों को बचाने में जो है केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री अनुराग सिंह ठाकुर द्वारा उपलब्ध करवाया जा रहा ऑक्सीजन बैंक महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। यह ऑक्सीजन बैंक एक से दो या सौ से दो सौ नहीं बल्कि पूरे सात सौ बेड के लिए पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन सप्लाई सुनिश्चित करने में सक्षम होगा। अगली न्यूज़ आपकी कि एबीवीपी ने सुल्तान में सुल्तानपुर में वितरित किए मास्क।
अगली न्यूज़ आपकी कि कोविड मेकशिफ्ट अस्पताल परोर में कोविड मरीजों का तनाव दूर करेंगे भजन और प्रवचन। तो राज्य के सबसे बड़े कोविड मेकशिफ्ट अस्पताल परोर में मरीजों में संक्रमण से उत्पन्न होने वाले मानसिक तनाव को कम करने के लिए उपचार के साथ साथ प्रवचन और भजन भी सुनाए जा रहे हैं। अगली न्यूज़ है आपकी बच्चों की लिखाई सुधारने के उद्देश्य से नितिन ने चलाया आओ लिखना सीखें कार्यक्रम। धर्मशाला से ये न्यूज़ है। अगली न्यूज़ आपकी कि मेडिकल कॉलेज नाहन में कोरोना से महिला की मौत, पति ने लगाए लापरवाही के आरोप। तो doctor Y S Parmar medical college अस्पताल प्रबंधन पर एक महिला की मौत के बाद उसके परिजनों ने जो है लापरवाही के आरोप लगाए हैं। अगली न्यूज़ आपकी कि सोशल मीडिया पर सीएम के खिलाफ अभद्र भाषा प्रयोग करने पर बिफरी बीजेपी पुलिस में दर्ज करवाई शिकायत। अगली न्यूज़ आपकी कि मंडी ज़िले के युवाओं के लिए डिजिटल स्किल ट्रेनिंग का सुनहरा मौका। तो दोस्तों, ये थी आज 26 मई 2021 की हिमाचल प्रदेश की आज शाम पाँच बजे तक की सभी ताज़ा खबरें। अगर आपने अभी तक वीडियो को जो है लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करके शेयर कर दें और Ankit Verma all HP notification को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि आप तक हिमाचल प्रदेश की हर नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुँच सके। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।